आए हैं श्री राम भवन में आए हैं श्री राम।
सोचिए, ये जो सिंहासन है ये प्रभु राम का हक है जो उन्हें मिल रहा है। इसीलिए मैं फिर कह रहा हूं, ये वर्ष सनातन का स्वर्णिम साल है।
झरे सब पीले पात, कोयल की कुहुक रात, प्राची में अरुणिमा की रेख देख पाता हूं, गीत नया गाता हूं, गीत नया गाता हूं।
जो इस केस में जो इस केस में और जिन्होंने और जिन कारकों को गोली चलाई गई उनके ऊपर क्या कहेंगे आप?
थी कॉन्स्टिट्यूशन को तोड़ा था, एडमिनिस्ट्रेशन ने अपना काम किया, ये कहानियां बना रहे हैं यहाँ पर।
बताता हूं वो भी।
कबीर ने यह भी कहा, लिखा है, काकर पाथर जोड़ के मस्जिद दई बनाए और ताचड़ी मुल्ला बाग दे का भैरा भयो खुदाए।
पक्का? हाँ, कबीर ने यह भी लिखा है कि पत्थर पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, और याते तो चाखी भली पीस खाए संसार।
बोलो। काकर पाथर जोड़, हाँ, हर मिले तो मैं दीजू पर ताते ये चंद। तो भैया अरुण गगन पर महाप्रगति का अब ये मंगल गान उठा, करवट बदला, अंगड़ाई ली, सोया हिंदुस्तान।
आप देख रहे हैं Ye Desh Hai Hamara, अमीश देवगन के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं Ye Desh Hai Hamara. ये साल 2023 का आखिरी Ye Desh Hai Hamara है और आज Ye Desh Hai Hamara में बात होगी सनातन के स्वर्ण साल की, स्वर्णिम साल की। नया साल राम भक्तों के लिए एक नया अध्याय लेकर आया है व्यूअर्स। ये वो अध्याय है जिसका इंतजार 500 साल से हो रहा था। और जरा सोचिए, जिस Ram Mandir का इंतजार 500 वर्षों से हो रहा था, हमारी पीढ़ी कितनी सौभाग्यशाली है कि हम इस गौरवशाली पल के गवाह बन रहे हैं। लेकिन खुशी के इस दौर में भी कुछ लोग बहुत परेशान हैं, हाय तौबा मचाने में लगे हुए हैं। और राहुल गांधी के बेहद करीबी, नाम है सैम पित्रोदा, उनका तो दावा है कि पूरा देश इस वक्त Ram Mandir पर अटका हुआ है और यह देश के लिए अच्छी बात नहीं है। उधर अखिलेश यादव की पार्टी के महासचिव स्वामी प्रसाद मौर्य तो रह रहकर hindu dharma को गाली लगातार दे रहे हैं। वहीं समाजवादी पार्टी के एक और बड़े नेता हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उनके सांसद हैं शफीकुर रहमान बर्क, कह रहे हैं कि उनके लिए तो 22 जनवरी का दिन गम मनाने का दिन है, यानी विघ्न संतोषियों की पूरी लॉबी, पूरी गैंग एक्टिव हो चुकी है। दरअसल ये वो लोग हैं जो बीजेपी पर तंज किया करते हैं कि मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन कभी तिथि नहीं बताएंगे। अब मंदिर भी बन रहा है और तारीख भी सबके सामने आ गई है। शायद इसी वजह से ये गैंग बहुत विचलित हो गया है। लेकिन सवाल यह है कि राम का मंदिर भारत में नहीं बनेगा तो व्यूअर्स बताइए कहां बनेगा? इससे किसी को परेशानी क्यों होनी चाहिए जब संविधान के दायरे में सब कुछ हो रहा है? सवाल यह भी है कि अगर बीजेपी शुरू से ही Ram Mandir आंदोलन के साथ खड़ी थी, जुड़ी थी, तो उन्हें श्रेय मिलना, क्रेडिट मिलने से यह पूरी लॉबी, गैंग परेशान क्यों हो जाता है? क्या इनकी परेशानी धार्मिक कब और पॉलिटिकल ज्यादा है? वीकेंड के सबसे बड़े कार्यक्रम Ye Desh Hai Hamara में आज इसी मुद्दे पर होगी देश की सबसे सार्थक चर्चा, सनातन का स्वर्णिम साल। व्यूअर्स, स्वागत है आपका, अभिनंदन है।
सियावर रामचंद्र की, सियावर रामचंद्र की। हर किसी का आना संभव नहीं है। Ayodhya आने का मन 22 तारीख को न बनाए। प्रभु राम जी को तकलीफ हो ऐसा हम भक्त कभी कर नहीं सकते हैं। प्रभु राम जी पधार रहे हैं तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें। साढ़े पांच सौ साल इंतजार किया है, कुछ दिन और इंतजार कीजिए।
आने वाला साल सनातन का स्वर्णिम साल होने जा रहा है। एक तरफ 500 साल बाद Ayodhya नगरी अपने लाल प्रभु श्री राम का स्वागत करने को आतुर है।
आज यहां विकास की भव्यता दिख रही है तो कुछ दिनों बाद यहां विरासत की भव्यता और दिव्यता दिखने वाली है। 22 जनवरी को जब Ayodhya में प्रभु राम विराजमान हो, अपने घरों में भी श्री ram jyoti जलाएं, दीपावली मनाएं। 14 जनवरी मकर संक्रांति के दिन से पूरे देश के छोटे मोटे सब तीर्थ स्थलों पर स्वच्छता का एक बहुत बड़ा अभियान चलाया जाना चाहिए।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को Ayodhya में करीब 16,000 करोड़ की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। इसमें Ayodhya धाम रेलवे स्टेशन का कायाकल्प और महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट के फर्स्ट फेज का निर्माण भी शामिल है।
जो ये नया एयरपोर्ट बना है उसकी क्षमता हर साल 10 लाख यात्रियों को 10 लाख यात्रियों को सेवा करने की क्षमता है। जब इस एयरपोर्ट के दूसरे चरण का काम भी पूरा हो जाएगा तो महर्षि वाल्मीकि इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हर साल 60 लाख यात्री आ जा सकेंगे।
रामायण को लौकिक रूप से हम सब तक पहुंचाने वाले पहले ऋषि महर्षि वाल्मीकि हैं। उनके नाम से इस अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का नामकरण भारत के अंदर, भारत की परंपरा पर, भारत की विरासत पर गौरव की अनुभूति करने वाले हर नागरिक को गौरव की अनुभूति कराने वाला यह क्षण होगा।
लेकिन सनातन के इस सूर्योदय से कुछ लोग बेहद हैरान और परेशान हैं।
The Prime Minister is spending time in temples all the time. It bothers me, upsets me.
तो मुसलमानों का तो उसमें शिरकत का कोई सवाल पैदा नहीं होता, बल्कि वो गम का दिन मनाएँगे।
हिंदू एक धोखा है।
सीताराम येचुरी को न्योता मिला, लेकिन सीताराम जी Ram Mandir के जो प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है उस पर जाना नहीं चाहते।
जिनका, जिनके नाम में ही राम हो
जी,
वही स्वयं न जाना चाहें तो इससे बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति क्या होगी।
इसमें दो राय नहीं है कि सनातन के लिए जितना काम बीते दस सालों में हुआ उतना आजादी के बाद शायद ही कभी हुआ होगा। इसलिए आज का बड़ा सवाल यह है कि जो काम करेगा क्या उसे क्रेडिट लेने का अधिकार नहीं है?
वाकई ये नजारा अद्भुत होगा जब प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को देश के प्रधानमंत्री करेंगे। जैसे आजादी के पल के लोग साक्षी बने थे, जैसे संविधान के लोग साक्षी बने थे, वैसे ही Ram Mandir के हम लोग खुशकिस्मत हैं, हम Ram Mandir बनते हुए देखेंगे, जिसका इंतजार हमारी आपकी 500 सालों से पीढ़ियों ने किया है। यानी हमारे परदादा नगरदादा सबने किया है, लेकिन वो राम का मंदिर हमारे सामने बन रहा है। लेकिन आज की चर्चा के मुद्दे क्या है, आइए आपको बता देते हैं। बहस के आज तीन बड़े मुद्दे हैं। जिन्होंने सनातन के लिए काम किया उन्हें श्रेय मिलना क्या गलत है? मोदी का विरोध करते करते क्या विपक्ष हिंदू विरोध पे अब उतर आया है? Ram Mandir के विरोधी राम नाम जप रहे हैं, ये सियासी मजबूरी भी बन गई है क्या? आज इन तीन बड़ी चर्चा के मुद्दे पर हम चर्चा को आगे बढ़ाएँगे। आइए मेहमानों से परिचय करा देते हैं। जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए विष्णु शंकर जैन का, वकील है हिंदू पक्ष के लिए। सनातन का अगर स्वर्णिम साल है तो काशी मथुरा से भी आस की किरण इस व्यक्ति ने जगाई है, इसके पिताजी ने जगाई है। तो जोरदार तालियाँ इनके लिए और इनके पिताजी के लिए। मेरे साथ डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता है, सांसद हैं और लोकप्रिय है। घर घर तक बीजेपी की बात पहुँचाने में इन्होंने बड़ा योगदान दिया है। मेरे साथ राजकुमार भाटी हैं, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं, नेता है, अपनी कुशल वाणी के लिए जाने जाते हैं। मेरे साथ विवेक श्रीवास्तव जी हैं, उनका अभिनंदन है, लेफ्ट के नेता हैं और इनके नेता हैं सीताराम येचुरी, जिन्होंने Ram Mandir में आने से इंकार कर दिया है। मेरे साथ पीस पार्टी के नेता शदाब चौहान जी हैं, उनका अभिनंदन है। तो जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए तमाम मेहमानों का। सुधांशु त्रिवेदी जी, शुरुआत आपसे करते हैं। कहते हैं कि जो राम रच देते हैं वो हो ही जाता है आखिरकार।
लेकिन अब ये 500 साल बाद मंदिर बन रहा है, लेकिन सियासी उठापटक इतनी तेज हो गई है। सैम पित्रोदा विदेश से कह रहे हैं, गांधी परिवार के करीबी, कि उनको देख के बहुत बुरा लग रहा है किस तरह से पूरा देश Ram Mandir पे अटक गया है।
देखिए, तो वही हैं जो पुलवामा के बाद बोले थे कि अगर कुछ लोगों ने किया है तो पूरे पाकिस्तान के ऊपर क्यों हम लोगों ने उसको इतना दंड दे दिया, यानी अटैक के बाद। तो वो क्या बोलते हैं वो एक अलग बात है, उसके बारे में वो बताएं। परंतु मैं एक बात बताना चाहता हूँ, श्री राम जन्मभूमि का भव्य मंदिर अब आकार ले रहा है। हम तो बालक के रूप में, मैं आपको बताऊं, बहुत लोगों को नहीं ध्यान होगा, 1984 में सबसे पहले लखनऊ के बेगम हज़रत महल पार्क में एक रैली हुई थी।
जी।
उसके बाद अप्रैल 1987 में ताला खुलने के बाद Ayodhya में राम की पैड़ी के ऊपर रैली हुई थी, उसमें बालक के रूप में मैं गया था।
जी।
तो हम लोग जानते हैं क्या कहते थे? हम लोग ये कहते थे कि रोम रोम में रमा है राम का पवित्र नाम, राम का ललाम धाम कैसे भूल जाएंगे। और जन्मभूमि के लिए अनेक बार दे चुके हैं रक्त, वक्त जो पड़ा तो रक्त और भी चढ़ाएंगे। तो वहां पर कार सेवक इस बलिदान की भावना से गए थे और उस रैली में जब गीत गवाया गया था, वो भारत के समन सब्सटेंस और भगवान राम के साथ जो संबंध है उसकी वो पंक्ति थी, वो आप लोगों ने सुना होगा ना लाइन, सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर वहीं बनाएंगे। उसमें यह पंक्ति थी, जन जन के मन में राम रमे और प्राण प्राण में सीता है, हर हृदय की धड़कन रामायण पग पग पर बनी पुनीता है, यदि राम नहीं है श्वासों में तो प्राणों का घट रीता है, यानी खाली है। तो नरनाहर श्री पुरुषोत्तम का हम मंदिर भव्य बनाएंगे, सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर वहीं बनाएंगे। यह गीत था। और आपने एक बात देखी, यह सनातन का स्वर्णिम काल नहीं, यह विश्व के लिए एक स्वर्णिम काल आ रहा है। क्यों? अभी प्रधानमंत्री जी क्या बोल रहे थे? बोल सियावर रामचंद्र की जय, यानी भगवान राम के साथ सियावर रामचंद्र की जय बोला जाता है। काशी में क्या बोला जाता है? नमः पार्वती पतये हर हर महादेव। तो ये जो है शिव और शक्ति, और ये कब हुआ है? अब चांद पे भी शिव शक्ति हो गया है। इसलिए भगवान राम का इस स्वरूप में आना, ये 500 साल नहीं, ये कई हजार साल पहले की भारत की जो चेतना थी संपूर्ण विश्व को देने के लिए आया।
जी।
और एक पंक्ति और कह दूं साहब, इतना आसान काम नहीं था। जब मंदिर शुरू हुआ था तो ये थोड़ी था कि ये कोई टाइटल डिस्प्यूट है जो आज लोग पहले कहते थे भैया ये बताओ राम हुए थे कि नहीं, Ayodhya ये थी कि नहीं, और यहीं पे हुए थे कि नहीं। इतना मुश्किल लगता था कि मानो पत्थर में से अंकुर उगाना हो। परंतु आज जो दिखाई पड़ा है यह अमृत काल के पहले वर्ष का, यानी अमृत काल का उषा काल है। तो मुझे अटल जी की पंक्ति याद आती है, टूटे हुए तारों से फूटे बासंती स्वर। आज वैसा ही काम है, हम लोगों ने अपने बचपन में देखा, इस जनरेशन को नहीं आइडिया होगा कितना मुश्किल लगता था। टूटे हुए तारों से फूटे बासंती स्वर, मानो पत्थर की छाती में उग आया नव अंकुर। झरे सब पीले पात कोयल की कुहुक रात, प्राची में अरुणिमा की रेख देख पाता हूं, गीत नया गाता हूं, गीत नया गाता हूं।
जी, ये तो गीत नया गा रहे हैं, लेकिन सीताराम येचुरी जिनके नाम में सीताराम है, उन्हें राम का गीत पसंद नहीं आ रहा।
मेरे मित्र बीजेपी से सांसद हैं, क्वालिफाइड इंजीनियर हैं, इनका काम है वहाँ पे प्रश्नों को उठाना देश के लिए, चाहे इनकी अपनी पार्टी अपनी सरकार को भी हिदायत देना, सुझाव देना, क्वेश्चन करना, स्टैटिस्टिक्स के आधार पे, नौकरियों के लिए, एजुकेशन के लिए। आपने इनको बोलते हुए सुना, मुझे लग रहा था जैसे मैं किसी मंदिर के एक पंडित जी के साथ बैठा हुआ हूँ। और यही खतरनाक बात होती है जब हम धर्म को राजनीति में लाने लग जाते हैं। धर्म एक बड़ा ही इमोशनल विषय होता है। धार्मिक पंक्तियां, चाहे वो कुरान की आयत हो, चाहे वो रामायण की चौपाई, उसको सुनाने के बाद भावुक कर देना एक स्वाभाविक बात हो जाती है। और उसी भावुकता में आकर के लोगों का एक्सप्लॉयटेशन होता है और हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं। इसलिए सांसद का कार्य प्रश्न करना है, चौपाई सुनाना नहीं। यह पहली बात हुई। हमने वामपंथियों ने डिसाइड किया, सीताराम येचुरी के पास, कॉमरेड सीताराम येचुरी जनरल सेक्रेटरी हैं सीपीएम के, अन्य वामपंथी नेताओं के पास बाकायदा एक न्योता आया कि आप आइए और Ram Mandir का ये जो हो रहा है इसमें आप सम्मिलित होइए। आदर के साथ आए, उनको भी आदर के साथ उनके साथ पेश किया गया, बिठाया गया, बातचीत हुई। बाद में निर्णय हुआ कि यदि राम के नाम को, राम के मंदिर को आप पॉलिटिसाइज करेंगे 2024 के लिए तो उसमें जाना ठीक नहीं है। कोई राम के खिलाफ नहीं है इस देश में, कोई पार्टी राम के नाम के खिलाफ नहीं है, कोई पार्टी Ayodhya के खिलाफ नहीं है।
जी जी
कोर्ट ने एक वक्तव्य दिया, कोर्ट में एक लड़ाई थी।
जी ठीक है
एक सेकंड, 1992 के बाद जब वो ढांचा गिराया गया, इन्होंने कहा कि मंदिर का एक संघर्ष चला, कोई संघर्ष, कोर्ट में संघर्ष चला है, कोर्ट में लड़ाई चली है, आप अपनी कहानियां बंद करिए।
सर, अब अब आपने अपने जी।
क्या 1992 से लेकर के आज तक आप संघर्ष कर रहे थे?
ठीक है, आपको श्रेय मिलना गलत है, आपको क्रेडिट मिलना गलत है। आप Ram Mandir के साथ तो लेफ्ट खड़ा रहा, Ram Mandir के साथ सपा खड़ी रही, Ram Mandir के साथ कांग्रेस खड़ी रही, बीजेपी कहां खड़ी रही Ram Mandir के साथ?
एक कोर्ट का निर्णय है।
पहली बात इनके मुंह से ये निकला कि चौपाई सुनाई तो ऐसा लगा जैसे मंदिर में कोई पंडित जी बोल रहे हैं, ये बहुत खतरनाक बात है, ये वर्ड कहा, मगर हैसियत नहीं है कि बोल दें कि अगर मौलाना साहब बोल रहे हैं तो बहुत खतरनाक बात है।
मैंने कुरान की आयत भी कहा,
ए, एक सेकंड, एक सेकंड, उनको बोलने
ये अंतर है, खतरनाक
मैंने कुरान की आयत भी
दीजिए, आपके
वर्ड नहीं बोला
कहा,
बीच में नहीं बोले। विवेक जी, विवेक जी,
आपने, कहा कि कोई अपने अपने टर्न पे।
मैंने कुरान की आयत भी कहा साथ
अब
विवेक
में।
देखिए अपने अपने टर्न पे बोलिए।
जी निवेदन स्वीकार करें,
आपने कहा वो बोल सकते हैं पर खतरनाक वर्ड नहीं बोला था। अब मैं बताता हूं, नाम में नहीं रखा बिल्कुल। हमारे रामायण की एक चौपाई है, बिनु सत्संग विवेक न होई, विवेक बिनु सत्संग विवेक न होई और राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। बिना सत्संग के विवेक नहीं जागृत होता और वो भी राम की कृपा से ही मिलता। अब फैक्ट बता देता हूं विवेक जागृत करने के लिए, जब Ram Mandir बन रहा है तो विवेक जानते हैं आपका क्यों जागृत होना चाहिए। जब बाबरी ढांचा था तो भारत का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितना था? एक बिलियन के नीचे। सोना गिरवी, महंगाई प्रचंड, बेरोजगारी प्रचंड, रुपए का डिवैल्यूएशन।
आज नहीं है, आज नहीं है।
आज अब सुनिए, उसके बाद जब खुदाई हुई और खंबे निकले, जाके चेक करिएगा 2003-4, हम उस समय first time current account surplus country.
अपनी अपनी टर्न पे, अपनी अपनी टर्न पे।
उस समय थर्ड क्वार्टर में हम 10 परसेंट की ग्रोथ रेट अटेन किए और
ये क्या उसका उससे
अपनी टर्न पे।
फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व 100 बिलियन पहुंचा।
क्या रिलेशन?
और अब जब मंदिर बनने जा रहा है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितना है? 600 बिलियन।
मेरा सवाल ये है कि अभी Ram Mandir बन रहा है, क्यों हम राम नाम के ना, नाम पे पॉलिटिक्स ला रहे हैं? क्या जो इतने सारे इंडियंस हैं उनकी भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचती?
हाँ बिल्कुल सही बात।
किसी ने, अब आप उत्तर देने दीजिए।
ये अच्छी ये अच्छी बात। अब ठीक है, ये राजकुमार भाटी राजकुमार भाटी को पास आने दीजिए मुझे। राजकुमार भाटी जी, सवाल यह है कि उन बच्ची का जो सवाल है, और सवाल बहुत डायरेक्ट है कि Ram Mandir कोई बीजेपी क्या से जुड़ा हुआ एजेंडा नहीं है, Ram Mandir में तो करोड़ों हिंदुओं की आस्था है। हालांकि आपके एक नेता हिंदुओं को आजकल बहुत कुछ कह रहे हैं, क्या आपको लगता है कि आपको हिंदुओं का वोट अब नहीं चाहिए?
उसने बिटिया ने बोला कुछ था, आपने उसके वक्तव्य को ही बदल दिया।
मैंने अपना सवाल भी जोड़ा साथ में
नहीं नहीं नहीं, यही तो घपला चल रहा है इस देश में, यही फोर्जरी चल रही है। कहना कुछ होता, कह कुछ देते हैं। देखिए, Ram Mandir बनने पर सबको बधाई, शुभकामनाएं, राम भक्तों को शुभकामनाएं। करोड़ों लोगों की राम में आस्था है, किसी की आस्था को चोट पहुंचाने का किसी को अधिकार नहीं है।
जी,
सबको अपनी अपनी पूजा पद्धति अपनाने का, अपने अपने धर्मस्थल बनाने का देश में अधिकार है। संविधान हमारा अधिकार देता है। लेकिन ऐसे बहुत लोग हैं इस देश में जो राम के अलावा किसी दूसरे ईश्वर को मानते हैं।
गांधी जी बोले थे।
कृष्ण के भक्त हैं, शिव के भक्त हैं, पार्वती के भक्त हैं, हनुमान के भक्त हैं। और राम भक्तों में भी दो तीन कैटेगरी हैं। राम के भक्त तुलसीदास भी हैं और राम के भक्त कबीर भी हैं। तुलसीदास दूसरे राम को मानते हैं, कबीर दूसरे राम को मानते
कैसे कैसे
पर मानते तो
हैं।
कैसे कैसे
दोनों राम को ही है ना।
कबीर मानते हैं कि दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना।
उदाहरण दीजिए। हाँ,
कबीर कहते हैं दशरथ के बेटे का नाम सब लेते हैं, लेकिन राम तो कोई और है, राम नाम का मरम है आना। तुलसीदास सगुण ईश्वर को मानते हैं।
तुलसी कहते हैं सिया राम मैं सब जग जानी, करो प्रणाम जोर जुग पानी, तो वो भी
नहीं नहीं, वो हाँ मानते हैं हम, हाँ
ठीक है, भाटी
उसी को कह रहे हैं।
तुलसी कहते हैं।
जी, भाटी जी बोलेंगे, भाटी जी को तीस सेकेंड और।
चलिए बात पूरी कर लीजिए, अभी
तुलसी सगुण राम को मानते हैं, अवतार को मानते हैं, अवतारवाद को मानते हैं। कबीर निर्गुण राम को मानते हैं। तो मतभेद हैं, जिनके मतभेद हैं उन्हें देश से निकाल देंगे क्या?
अभी मैं उसका भी जवाब दूंगा।
बिल्कुल नहीं, मैं पूछ रहा हूं कि आपके सांसद, आपके बड़े नेता शफीकुर रहमान बर्क क्या कह रहे हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य क्या कह रहे हैं? शफीकुर रहमान बर्क कह रहे हैं कि मैं गम का दिन मनाऊंगा 22 जनवरी का। आप कह रहे हैं कि हम नफरत नहीं पैदा करना चाहते। जब शफीकुर रहमान बर्क ये बोलते हैं तो क्या नफरत पैदा करने की बात नहीं होती? जब हिंदू एक धोखा है, आपके एक राष्ट्रीय महासचिव बोलते हैं, तो क्या ये नफरत पैदा करने की बात नहीं होती? बताइए इसका जवाब क्या है?
समाजवादी पार्टी सर्व समाज की, सर्वधर्म की पार्टी है, भारतीयों की पार्टी है। समाजवादी पार्टी में धर्म देख के, जाति देख के लोगों को शामिल नहीं किया जा सकता। समाजवादी पार्टी में विचारों की स्वतंत्रता है। कोई राम भक्त है उनका भी
तो hindu dharma को धोखा कहा जाएगा, किसी और धर्म को धोखा कहिए जी।
बोल रहा हूं, बोल रहा हूं।
समाजवादी पार्टी में राम भक्तों का भी स्वागत है, कृष्ण भक्तों का भी स्वागत है, हनुमान भक्तों का भी स्वागत है, नमाज पढ़ने वालों का भी स्वागत है।
को गोली मरवाने का काम किया समाजवादी पार्टी ने।
इनमें धैर्य नहीं है, इनमें इनमें धैर्य नहीं है, धैर्य की बहुत कमी
क्या बात कर रहे हैं सर ये?
अपनी टर्न क्या नहीं, अपनी टर्न का वेट कर रहे हैं वो।
है। और ऐसे लोग भक्त नहीं हो सकते जिनमें धैर्य नहीं है।
ठीक है, अब अब अब
भक्त को बहुत धैर्यवान होना चाहिए।
अब मैं अमीश जी मैं कुछ फैक्ट्स
ठीक है, अब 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 अब
नहीं नहीं, आखिरी वाक्य तो मेरा हो जान दो।
बताना चाहता हूं, समाजवादी पार्टी का चेहरा बताना चाहता हूं।
जी जी जी, एक एक सेकंड, दस सेकंड कंप्लीट कर जल्दी।
अगर कोई व्यक्ति, देखिए अब जहां तक आपने कहा स्वामी प्रसाद मौर्य का, हिंदू धर्म बहुत सुंदर धर्म है, बहुत श्रेष्ठ धर्म, बहुत अच्छा धर्म है, बहुत उदार धर्म है, लेकिन हर व्यवस्था में कुछ कमियां और कमजोरियां भी होती हैं।
उन्हें तो धोखा लग रहा है
अगर हम अपनी कमियों का आकलन नहीं करेंगे, कमियों पर नहीं। अब ये दो खबर हैं इसी सप्ताह की, दो खबर इसी सप्ताह की हैं।
जी। अब मुझे
ये गुजरात गुजरात के एक गांव में, पूरे
आप तो छंद
अब मैं अपना अब
गांव ने,
सुनाने वाले थे, क्या हो गया,
मैं जवाब दे दूं
गुजरात के गांव में
छंद भूल गए?
अमीश जी, अब मैं जवाब दे दूं,
पूरे गांव ने बौद्ध धर्म अपना लिया, पूरे गांव के दलितों ने हिंदू धर्म से परेशान होकर बौद्ध धर्म है। दूसरी खबर,
क्या हिंदू धर्म के खिलाफ सुपारी ले लिया आप लोगों ने?
नहीं अच्छा बताइए
दूसरी खबर तमिलनाडु से।
नहीं, मतलब ऐसा लग रहा है।
नहीं, मैंने बदला क्या उन्होंने,
नहीं नहीं, कमाल हो गया।
भाई, ये
मैंने
आप कह रहे हैं
बताइए
उनका धर्म,
गुजरात के गांव में हिंदू धर्म छोड़ के बौद्ध ले लिया है,
स्वामी प्रसाद मौर्य हिंदू हैं कि नहीं है?
आप बताओ,
आप बताइए।
ऐसे पचहत्तर जगह होंगी जहां पे
मैं
आपकी परिभाषा के अनुसार तो
दूसरे धर्म छोड़ के
तो साफ कह रहा हूं, अगर वो धोखा
आपकी परिभाषा के,
किसी और धर्म में आ गए होंगे, वो तो नाम नहीं लेते आप लोग।
हिंदू है और धोखा है तो छोड़ दें, और या फिर अगर नहीं
आपकी परिभाषा के अनुसार तो हैं।
मैं जवाब देना चाहता हूं कुछ फैक्चुअली।
है तो हेट स्पीच है।
हिंदू देखो, देखिए स्वामी प्रसाद मौर्य को अगर हिंदू धर्म पसंद नहीं है तो उससे वो बाहर जा सकते हैं।
तमिलनाडु में
वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं इस समय Ye Desh Hai Hamara.
जरा फोकस करें आपके चैनल का।
क्या सूची है?
अखबारों की कटिंग दिखा रहे हैं,
300, 300 से ज्यादा कार
सुनिए, अखबार
जो
सेवकों को जो मारा गया था, सरयू
आपके जमाने का, आपकी सरकार का
झूठे अखबार, जो
लाल कर दी गई थी,
अखबार।
झूठे अखबार हैं,
सरयू नदी Ayodhya में लाल कर दी
ओहो,
झूठे अखबारों की कटिंग
गई थी खून से,
चलो ये देखिए, नवंबर का आज अखबार लिखा हुआ है,
दिखा रहे हैं, झूठे अखबारों की कटिंग दिखा रहे हैं।
कोर्ट में
ये ये
निहत्थे कार सेवकों पर फायरिंग,
कोर्ट में एफिडेविट फाइल किया
सरकारी सूची है,
200 मरे।
था सर,
कार्रवाई की थी अखबार पे, नोटिस दिया था अखबार को, आपकी सरकार के समय लिखा गया है।
ये सरकारी सूची है।
कोर्ट के नहीं नहीं कोर्ट में एफिडेविट फाइल किया था सर,
सुनिए,
उन्होंने कोर्ट में एफिडेविट
पर 300 कार
कोर्ट में
दिया है।
सेवक मारे गए थे।
एफिडेविट फाइल किया था ऑन रिकॉर्ड ग्राउंड पे
मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं,
इसमें मुस्कुराने की कोई बात नहीं है,
जाके कि किसके किसके परिवार को मारा गया है।
नहीं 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 नहीं,
निहत्थे कार सेवकों की
कोर्ट में एफिडेविट
झूठ
अब देखिए,
फाइल किया था 335
हत्या करी गई थी।
जो
जनसत्ता 60 मारे गए, आज 200 मारे गए।
लोगों का, 335 लोगों का,
अरे अखबारों ने लिखा, अगर गलत था
कभी 16 मारे गए,
एक सेकंड, एक सेकंड
तो आपकी सरकार ने क्यों नहीं उनको नोटिस दिया अखबारों को?
नहीं, जब दूसरे पक्ष को सुनोगे तो हम भी बताएंगे असलियत क्या है।
बोलिए। अब मैं
जी
Ayodhya में चौदह लोगों की दुखद मृत्यु हुई तो उसका दुख हमें भी है।
दर्शकों से कहता हूं, मैं सच और झूठ बताता हूं। नहीं नहीं, मुलायम सिंह को दुख
14 नहीं थे सर,
नेताजी ने भी दुख प्रकट
नहीं था,
14 नहीं थे सर, 14
किया था।
मुलायम सिंह को कोई दुख नहीं
सुनिए,
नहीं थे,
था।
नहीं, चौदह लोगों की तो मृत्यु नहीं हुई थी।
दो लोग, चौदह लोगों की मृत्यु हुई
334 लोग थे,
एक
थी, दो
334 लोग थे।
सेकंड, एक सेकंड, विष्णु शंकर जैन।
लोग बाद में मर गए थे जो घायल थे।
मेरा सवाल भाटी जी से है, वो अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से काफ़ी सारी चीज़ों को डिसोन कर देते हैं, डिस्क्लेमर दे देते हैं, बट मैं ये सुनना चाहती हूँ कि अब ये जो मौर्य जी कह रहे हैं उसके लिए आपकी पार्टी का और आपका क्या स्टैंड है? आप अपना पर्सनल स्टैंड भी दे सकते हैं अगर पार्टी के तरफ से नहीं बोलना चाहते हैं तो।
पहली बात तो मैंने शुरू में कहा ये मेरी पार्टी का ऑफिशियल स्टैंड है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी बोल चुके हैं, किसी धर्म के खिलाफ टिप्पणी करना उचित नहीं है, किसी की आस्थाओं को ठेस पहुंचाने का अधिकार किसी को नहीं है। वो स्वामी प्रसाद मौर्य जी के व्यक्तिगत विचार हैं, लेकिन इनका कारण क्या है उसका मैं उदाहरण दे रहा था आपको। तमिलनाडु के एक गांव में पहली बार इस सप्ताह में दलितों को चप्पल पहनने का अधिकार मिला, जूते पहनने का अधिकार।
उन्हें जूते पहनने पाबंदी थी।
किसकी सरकार है वहां? भाजपा की आज तक एक दिन भी रही?
जिसकी मर्जी सरकार हो, आप समस्या को तो एक्नॉलेज करो।
अब आप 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 तो सुधांशु जी इस तरह नहीं करते हैं।
नहीं बताइए ना,
हमारे धर्म की सबसे बड़ी कमजोरी है, मेरे पास है नहीं, अखबार की कटिंग है।
किस गांव में? गांव का नाम बताइए। नहीं मेरे पास नहीं है, नहीं। तो अब मैं बताता हूं, तमिलनाडु में पेरम्बूर जिला, कोलत्तूर गांव, मुसलमानों की आबादी 70% हो गई।
हाँ मैं दे रहा हूं। नहीं
उन्होंने कहा मंदिर में पूजा बंद होनी चाहिए।
मुसलमान कहां से आगे बात दलितों की चल रही है, मुसलमान मुसलमान।
और सुनिए, उसके बाद डीएमके की सरकार ने मान लिया, मद्रास हाई कोर्ट ने रुकवाया।
सुधांशु जी मुसलमान नहीं, दलितों की बात करिए आप, दलितों की तो बात कीजिए आप,
मैं हवा में नहीं बोल रहा हूं, कोर्ट करके बोल रहा हूं, जिले का नाम, गांव का नाम।
देखिए, आपने बहन जी ये
मुसलमान कहां से आ गए हैं, दलितों की बात कीजिए
अमीश जी
सुना
ना।
मैं दो
होगा नहीं,
बात दलितों की होगी, ये चले जाएंगे
फैक्ट बताना चाहता हूं,
आपने
मुसलमानों पर।
जरा पूछिए इनके
ए भाई
सुना होगा
मिनिस्टर
सरकार किसकी
कि
आजम
रही है?
जब
खान ने संविधान
अच्छा, एक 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 करके, एक
डीएमके की।
की शपथ खाने से क्यों मना कर दिया था?
एक करके, एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके,
जब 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 बैलेट से वोट पड़ते थे तो गुंडे आते थे, मुंह लपेट कर बूथ कैप्चर कर लेते थे।
आजम खान ने संविधान की शपथ लेने से क्यों मना कर दिया था? शर्म आ रही थी तब।
वो बूथ कैप्चर ऐसे ही होता था जैसे ये करते हैं।
वो सबसे ज्यादा सफाई होते थे, सबसे ज्यादा।
ये कैप्चर कर रहे हैं, बूथ कैप्चर कर रहे हैं, हमें नहीं बोलना दे रहे,
ओ भैया
अमीश जी,
शोर मचाएंगे,
अच्छा सुनिए,
इनसे ये पूछ लीजिए 2013 में आतंकवादी क्यों छोड़ रहे थे?
हे हा हा करेंगे, बोलने नहीं देंगे, तथ्य नहीं सुनेंगे।
एक मिनट। ए भैया, उत्तर प्रदेश
और तब क्या कहा था? इनोसेंट मुस्लिम यूथ
देखो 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 देखो,
में नारा कब लगा था?
जिसको सुप्रीम कोर्ट ने मना किया।
चरगुंडन की छाती पर मुहर लगाओ हाथी पर।
हाँ
हमारा नारा नहीं था, बहन जी का नारा था। किन गुंडन के लिए था?
आप ही के लिए होगा, आप
अरे
सपा के लिए,
ही के लिए होगा।
भाई सपा के लिए था, भूल गए।
सपा के लिए, सपा के लिए था, समाजवादी पार्टी के लिए था।
ये केवल गुमराह करने का काम
हाँ, लेकिन
नहीं, पर यह
करते हैं।
अरे भाई ये गुमराह करने की बात है।
था नारा, चरगुंडन की छाती पर मोहर लगाओ हाथी पर,
अरे साहब 2007 में यूपी में नारा था
अरे उनका तो टाई
ये ना नारा था ना,
ये विषय
हो गया बाद में,
चरगुंडन की
है आज
पर आज का
वो
छाती पर मुहर लगाओ
विषय नहीं
तो इकट्ठे
आपकी
है ये,
चुनाव लड़े
हाथी पर।
डिबेट का ये
फिर।
नहीं विषय नहीं है।
विषय है।
सवाल, सवाल, अच्छा पीछे से सवाल, क्या सवाल है आपका?
हाँ तो आप डिबेट के विषय में रहिए, भागिएगा नहीं, भागिएगा।
खा खाता ना भाई,
खड़े होइए, आइए, आइए, क्या सवाल?
तमिलनाडु में विषय नहीं था।
जो सुधांशु कहते हैं वो सही।
मेरा सवाल सुधांशु सर से है कि sir places of worship act को आप कब खत्म कर रहे हैं?
हाँ पूछिए भैया।
प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को आप कब खत्म कर रहे हैं?
अब मामला कोर्ट में विचाराधीन है और हमें उम्मीद है कि वो जितना इलॉजिकल बना हुआ है, कोर्ट से सकारात्मक निर्णय आएगा, उसके उपरांत फिर उसके ऊपर जो
हम हम उसका
वि,
उचित होगा।
विरोध करेंगे क्योंकि उसको हटाना गलत है।
वि, वि, विष्णु जी, विष्णु जी, इस विषय पर आपकी भी मैं राय लेना चाहता हूं। काशी मथुरा को लेकर अब बहुत सारी बात है, क्योंकि सनातन के स्वर्णिम साल की बात है, तो काशी मथुरा क्या आपको लगता है कि उस, क्योंकि Ayodhya में 50 साल का वक्त लगा, क्या काशी मथुरा में भी उतना वक्त, वक्त लगेगा, या आपको लगता है कि उसका निदान जल्दी हो सकता है अगर भाईचारा दिखे तो?
काशी के केस में फैक्ट फिगर के साथ बताता हूं। काशी के केस में इस समय हम लोग जीत की दहलीज पे हैं। पंद्रह दिन के अंदर तीन कोर्ट ने 21 जुलाई, 3 अगस्त और 4 अगस्त को एएसआई सर्वे का फैसला दिया। एएसआई ने 92 डेज का सर्वे किया, सर्वे की रिपोर्ट दाखिल हो चुकी है और जब वो रिपोर्ट जब वो रिपोर्ट खुलेगी तब इस देश के सनातनियों के लिए एक बहुत स्वर्णिम पल दूसरा होने वाला है। और काशी का केस हम लोग जीत की कगार पे हैं। मथुरा के केस में बताना चाहता हूं, जो प्रोग्रेस Ram Mandir के केस में 40 साल में हुई थी वो मथुरा के केस में 3 साल में हुई है। और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इस केस को 26 मई 2023 को अपने पास मंगा लिया ओरिजिनल ट्रायल के लिए और एडवोकेट कमिश्नर का आदेश हो चुका है।
वैसे
एडवोकेट कमिश्नर का आदेश हो चुका है। जब मथुरा के केस में एडवोकेट कमिश्नर जाएंगे, फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी करेंगे तो ईदगाह का भी सच सबके सामने आएगा।
ठीक है, हाँ।
वैसे इस पे एक लाइन बोल दूं, मैं पहले बोल चुका हूं, वो वाली सेंटेंस रिपीट करके आगे ऐड करता हूं।
जी जी, एक लाइन।
9 नवंबर 1989 को जिस दिन शिलान्यास हुआ था राम जन्मभूमि का, उस दिन देवोत्थानी एकादशी थी। और 30 अक्टूबर 1990 जिस दिन पहली कार सेवा जिसमें गोली चली, उस दिन भी देवोत्थानी एकादशी थी। अब संयोग मानिएगा या कुछ, 9 नवंबर
बस एकादशी मनाओ।
फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स छोड़ दो, नहीं नहीं नहीं, बायोलॉजी छोड़ दो, इंजीनियरिंग छोड़ दो, साइंस छोड़ दो,
2019 को जब अपने टर्न पे शांति से बोलिए भाई, मैंने डिस्टर्ब नहीं किया, आप बायोलॉजी छोड़ दो, अरे छोड़ दीजिए आप,
Religion is
मेडिकल छोड़ दो,
आप लोग
a opium of
आप
क्या पढ़े हुए देखिए फिर
mankind, religion
एकादशी मनाओ इनके साथ।
मिलाने लगे, अभी बता रहा हूं
ये
is a opium of
सुनिए।
हमारे सांसद हैं, ये वहां
mankind.
9 नवंबर 2019 को जिस दिन जजमेंट आया सुप्रीम कोर्ट का, 8 और 9 नवंबर को देवोत्थानी एकादशी थी।
एकादशी वाले प्रश्न भी पूछेंगे। बस यही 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 तुक्कागिरी में देश को अंधकार में ले जाओ, आपके अंधविश्वास में से देश पिछड़ेगा।
और आप बात सुनिए, आपसे बहस करने को तैयार हूं इसके ऊपर, आप जो बात करने की बात कर रहे हैं,
अंधविश्वास है।
अंधविश्वास है
अंधविश्वास है।
और मैं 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 कहता हूं सभी चीजों का सम्मान करना चाहिए।
नहीं नहीं, मैं तो साफ कह रहा हूं, मैं दर्शकों के विवेक पे छोड़ रहा हूं।
इनके अंदर ये हिम्मत है क्योंकि ये हिंदू धर्म का इसलिए बोल सकते हैं, बाकी धर्म के बारे में बोले अंधविश्वास
मानिए तो, मैं तो कह रहा हूं मानिए तो संयोग और मानिए तो
जी जी
है।
दैव योग। सुनिए, 8 और 9 नवंबर 2019 को भी देवोत्थान एकादशी थी।
अरे बच्चों, साइंस की पढ़ाई करो, वैज्ञानिक
और सुनिए,
जी जी
सोच रखो, इस सब में मत जाओ,
22, अब 22 जनवरी,
एक सेकेंड,
ये और पीछे, पीछे तुम्हें पीछे ले जाएंगे। ये पांच हजार साल दस हजार साल ये पाषाणों को पहुंचा देंगे।
अरे आप एक बोलने दीजिए इनको, तो एक सेकंड, और कितनी देर बोलना चाहते हैं आप?
अभी साइंटिफिक साइंटिफिक विचारधारा के हिसाब से रहिए, सब झूठ है।
क्या है साइंटिफिक
एक मिनट
उन्नीस सौ बानवे में
विचारधारा?
में सब आप साइंस पे सवाल पूछूंगा।
सुन लीजिए, सुन लीजिए पहले उन्नीस सौ बानवे में आप सुनिए, इस ये जो जजमेंट Ram Mandir का आया वो कोर्ट ने दिया।
साइंटिफिक विचारधारा क्या है? साइंटिफिक विचारधारा क्या है? इनको एक मिनट बोलने दीजिए।
कोर्ट जो कहेगा सबको मानना चाहिए, सबने माना। कोर्ट के हिसाब से चीजें कॉन्स्टिट्यूशनली देश में होनी चाहिए।
दिख रहा है कैसे मानना। ट्वेंटियथ सेंचुरी की थ्योरेटिकल फिजिक्स की सबसे बड़ी थ्योरी आइंस्टीन की रिलेटिविटी थ्योरी, आप सबको पता होगा, जिसने कहा एक्स वाई जेड के अलावा चौथा डायमेंशन टाइम का है। ठीक, तभी टाइम में आगे पीछे जाने की बात आई, साइंटिफिक बात कर रहा हूं। टाइम का एब्सोल्यूट एक्यूरेट मेजरिंग पैरामीटर बताइए, जो जैसे आज आप अभी कहते हैं कि इस समय मान लीजिए जो भी टाइम 5 बज रहा है, तो ये तो दिल्ली में बज रहा है ना, लंदन में अलग टाइम है, न्यूयॉर्क में अलग टाइम है, टोक्यो में अलग टाइम है, तो एक जीएमटी है, स्टैंडर्ड मीन टाइम। उसी ढंग से टाइम का एब्सोल्यूट मेजरिंग पैरामीटर बताइए जो धरती पे, अर्थ पे, मून पे, मार्स पे और any point in the solar system में लागू होता हो, बताइए उस साइंटिफिक पैरामीटर का नाम बताइए।
मैं बता देता हूं, अगर आप लोगों ने
बोलिए
साइंटिफिक पैरामीटर का नाम।
बिल्कुल, अगर
बोलिए, नाम बताइए
दस
आप, अब आप चुप रहिए
आप,
सेकंड, दस सेकंड,
जरा,
बिल्कुल बिल्कुल भागिए नहीं,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
चुप रहिए जरा, अब आप बोलने दीजिए।
बताइए क्या है
हाँ अब बिल्कुल चुप, दस सेकंड, दस सेकंड।
अगर आपने आइंस्टीन की रिलेटिविटी की थ्योरी जो साइंस के बच्चे हैं अपने स्कूल में पढ़ी है, E is equal to M C square, हर चीज रिलेट, सुनते जाओ पहले।
भैया? वो रिलेटिविटी थ्योरी नहीं है, E equal to MC square.
अरे मैं मोशन में जा रहा हूं, स्टॉप डिस्टर्बिंग मी now. मैं मैं तुम्हारी तरह मैं तुम्हारी तरह चौपाइयां नहीं सुनाता, विज्ञान की बात करता हूं, साइंस की बात करो।
अब भैया E equal to MC square mass energy conversion equation है। अरे भैया साइंस तुम्हें आती नहीं है। E equal to MC square energy conversion mass की इक्वेशन है, ये उसमें बोलने लगे।
हाँ बस वो Ramayan बोल बोल के बोल बोल के बोल बोल के लोगों को इमोशनली ब्लैकमेल करते हो, इमोशनली ब्लैकमेल
सनातन को अंधविश्वास कह रहे हैं, इनके
अरे
करते हैं ये।
लिए इनके पास ये हिम्मत है
चलो E equal to MC
हाँ
किसी और धर्म
square में बोलो, आगे आगे
अब आप सुन लीजिए,
की प्रक्रिया को
आप बोलिए बोलिए
अच्छा बोलो, एक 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 दस सेकंड, दस
अंधविश्वास बोलने की,
बोलिए।
सेकंड, दस सेकंड, दस सेकंड।
सनातन को अंधविश्वास बोलने की शक्ति है इनके अंदर।
लेंथ, अब आप सुन लीजिए, उसी रिलेटिविटी के अंदर चाहे टाइम हो, चाहे लेंथ हो, डिस्टेंस हो, हर चीज रिलेटिव है। और फॉर्मूला क्या है? T is equal to T naught over under root of one minus M square by C square. यही है ना कि नहीं है? सुना दिया फॉर्मूला। अब E is equal to M C square का
ठीक है, अब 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 ठीक है, ठीक है, अब
मैंने पूछा,
विश्लेषण ये बताएं, अब E is equal to M C square का विश्लेषण ये बताएं,
अच्छा ठीक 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 है, ठीक है, अब आपने बोला बोला,
सुनो मैं बता रहा हूं, आज सुनिए।
और ये गलत कहेंगे तब मैं उसे सुधारूंगा।
ठीक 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 है,
अरे भाई मैंने तो पूछा था टाइम का पैरामीटर बताओ,
आप चौपाई सुना दीजिए,
अब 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 शांत शांत शांत
नहीं बता पाए।
आप चौपाई सुनाइए, आपके लिए वही ठीक है।
शांत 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 शांत, ये बार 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 बार, ठीक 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 है, अच्छा ठीक है,
आइंस्टीन वामपंथियों के लिए छोड़ दीजिए, वो आपके बस की नहीं है।
आप जवाब दूं, आइंस्टीन वामपंथी देश में हुए थे, बोलो भाई, इरविन श्रोडिंगर वामपंथी देश में हुए थे, लीज बोर बाद में
मार्क्स कौन थे? मार्क्स कौन थे?
अब शांत शांत
अरे मार्क्स को तो कुछ नहीं आता था, मार्क्स साइंटिस्ट थे भाई।
अरे छोड़ो, मार्क्स तो कुछ आता ही नहीं था।
एक
शाबाश।
शांत शांत अब
साइंटिस्ट बताइए जो वामपंथी देश में हुआ हो। अब चलिए, आप आप सुनिए,
नहीं, आइंस्टीन तो कार सेवा में आए थे Ayodhya.
आइंस्टीन कार सेवा में आए थे।
अरे सुनिए मैं जवाब देता हूं, ये नहीं बताता।
मतलब राम भक्तों का मजाक उड़ाना नहीं छोड़ते आप।
हाँ वो तो बताएंगे बिल्कुल।
अरे हम तो समर्थन कर रहे हैं,
ना ना, कमाल का समर्थन है ये।
ए भाई ये ना बोल पाएंगे, सुनिए सुनिए, ये औकात नहीं कहते आइंस्टीन नमाज पढ़ने आए थे।
ये तो वही है जैसे कादर खान का समर्थन जॉनी लीवर करता है फिल्मों में।
बोलो टू टू।
कह देंगे ये भी कह
अब सुनिए, अब मैं बताता हूं बच्चों, आप समझिए, जो टी टी है ना, टाइम डायमेंशन, उसका most absolute accurate measure parameter है रिलेटिव पोजीशंस ऑफ प्लैनेट। सिर्फ वही एक चीज है जिसके द्वारा आप लाखों करोड़ों साल में भी उस पोजीशन को मेजर कर सकते हैं।
नो नो,
करोड़ों दर्शक जो देख रहे हैं टीवी पे, अभी अभी अपना अपना फोन खोलें। दुनिया का जो first man made object solar system के बियॉन्ड गया है, that is Voyager one and Voyager two. और उसके ऊपर जो एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल सिविलाइजेशन के लिए जिसने कंपोज किया है वो जो संदेश, उस साइंटिस्ट का नाम था कार्ल सेगन। कार्ल सेगन का वीडियो जाके देखिए, उसने कहा है only the calculations of the ancient Hindus matches with the modern day scientific cosmological calculations. Hindu word लिखा है उसने, और चैलेंज से बोल रहा हूं, अब चाओ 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 मत करना
अब मैं बोल देता हूं, अब मैं बोल देता हूं, अब मैं बोलता हूं।
ठीक, शादाब चौहान, क्या विपक्ष कंफ्यूज्ड है, उस पर आपका क्या कहना है?
हाँ, मैं तो कह रहा हूं कि अखिलेश जी, राहुल जी समेत पूरे विपक्ष को यह तय करना चाहिए कि वो न्याय के साथ हैं या फिर न्याय नहीं, या न्याय के साथ हैं या बाबरी मस्जिद को गिराकर जो मंदिर बन रहा है वहां जाना चाहते हैं, वही
कि पीस पार्टी के साथ आ जाए।
जी
उनको तय करना पड़ेगा। अगर दोनों तरफ जाएंगे तो ऐसा होगा ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे।
ठीक है ना, आप इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे, किधर के रहेंगे?
जवाब इनसे,
पूरी धरा धाम राम जन्म से हुई है धन्य, पूरी धरा धाम राम जन्म से हुई है धन्य, निर्विवाद सत्य को विवाद से निकालिए।
ना घर के ना घाट के,
रोम रोम में रमे हुए हैं विश्वव्यापी राम, राम का महत्व एक व्रत में न डालिए। वसुधा कुटुंब के समान देखते रहे वो, ये घृणा के सर्प आस्तीन में मत पालिए।
जी
राम जन्मभूमि को तो राम ही संभाल लेंगे, हो सके तो आप मातृभूमि को संभालिए।
वो बोल
जो बात सुधांशु जी और इनकी पार्टी बार बार बोलती है, बार बार बोलती है, उसी बात को शादाब चौहान बोल रहे हैं तो इन्हें ऐतराज है।
जी ठीक है,
सुधांशु जी हमेशा कहते हैं हम ये आस्था सा होगा फैसला, इसमें कानून नहीं चलेगा, इसमें साइंस नहीं, हमेशा आपकी पार्टी कहती रही।
ये मैंने कब कहा है? अरे भैया हम तो कह रहे हैं रडार मैपिंग कराओ,
ये तो फैसला हो गया था।
नहीं पर आपने बोला अभी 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 सबको लग रहा है, अभी देखिए हर पॉलिटिकल पार्टी को लग रहा है कि यही लग रहा है ना कि बीजेपी राम नाम का क्रेडिट ले रही है, तो कृष्ण भगवान कृष्ण का क्रेडिट आप ले लीजिए, मथुरा के आंदोलन में साहब शामिल हो जाइए आप लोग,
हम तो कहते हैं जांच कराओ, आप कहते हैं आस्था का।
हम भारत के संविधान के साथ हैं, हम भारत के संविधान के अनुसार चलेंगे।
कौन मना कर रहा है आपको? हाँ तो भारत के संविधान के दायरे में ही हो रहा है भाई, अलग थोड़ी है वो, वो भारत के संविधान के दायरे में ही है।
हमारे लिए सबसे पवित्र पुस्तक भारत का संविधान है।
विष्णु शंकर जैन खुद थोड़ी जाएंगे, बोलेंगे हटाओ इसको और इसको बनाओ, कोर्ट का फैसला ही लेकर आएंगे ना।
आ, भारत के संविधान पे एक बात बोल दूं,
तो कोर्ट, आप इस आंदोलन में साथ हो जाइए विष्णु शंकर जैन के।
हमारी हमारी आस्था भारत के संविधान में है।
हाँ तो भारत के संविधान के सम्मति काम हो रहा है, तो फिर आप फिर आप बोलेंगे कि
हमारे लिए सबसे पवित्र पुस्तक वही है।
अब
बीजेपी को काशी का भी क्रेडिट मिल रहा है, बीजेपी को मथुरा का भी क्रेडिट मिल रहा है।
लेकिन
जब आप साथ लगते ही नहीं हो, जब राम काज में लगे ही नहीं तो क्रेडिट कैसे मिलेगा? उल्टा गोलियां चलवा दी, उल्टा गोलियां चलवा दी।
हम देश काज में लगे हुए हैं, हम देश काज में लगे हुए हैं, हमें देश की चिंता है और ये हमारा संविधान ही हमें अधिकार देता है विचार, अभिव्यक्ति,
सुनिए
आप स्वामी प्रसाद मौर्य के काज में लगे हुए हैं
विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता।
सुनिए
और स्वामी प्रसाद मौर्य पता नहीं किसी के काज में लगे हुए हैं। मुझे तो लगता है वो बीजेपी के काज में लगे हुए हैं, वो बीजेपी के काज में लगे हुए हैं।
ये सवाल पूछ लीजिए इनसे, जो
चल पे चल रहे
सुनिए भाई, सुनिए
मुलायम सिंह यादव ने कहा था कि कार सेवकों को गोली चलवाना मुसलमानों का भरोसा जीतने के लिए
जी। अच्छा, एक बात बता दीजिए,
वो
जरूरी है,
देखिए देखिए
इनके आदमी है।
ये क्यों कहा था ये बता दीजिए।
साल साल खत्म होने को है, साल खत्म होने के हो कि देखिए, चलिए माना आप राम काज में लगे हैं, माना वो देश के काज में लगे हैं, सब माना, ये स्वामी प्रसाद मौर्य किसके काज में लगे हैं?
देखिए मैं
मुझे तो लगता है वो आपके काज में लगे हैं। वो आचार्य प्रमोद कृष्णम ने बोला ये स्वामी प्रसाद मौर्य ने कांग्रेस को बर्बाद कर दिया है तीन राज्यों के अंदर, अब 2024 में और बर्बादी करेंगे विपक्ष की।
आ, देखिए वो पहले पहले बसपा में रह चुके हैं, जहां पर नारा था हाथी नहीं गणेश है ब्रह्मा।
भाजपा में भी रह चुके हैं।
अब आ रहा हूं, हाँ, बता रहा हूं सर, स्टेप बाय स्टेप।
मिनिस्टर,
हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है, जलवे से पांच साल मंत्री रहे। और नारा यह भी था हाथी शंख बजे, ब्राह्मण शंख बजाएगा, हाथी बढ़ता जाएगा, जलवे से रहे। फिर भाजपा में आए, जय श्री राम करके रहे। अब सपा में गए, सोचिए आदमी कितना बड़ा धोखा है। अब आके कहता है कि hindu dharma धोखा है। और फैक्ट ये है कि उनके पार्टी की बहू, मैं कहता हूं आदरणीय डिंपल यादव जी ने कहा हम सहमत नहीं है, यानी उनकी पार्टी की बहू नहीं मानती। और आपको पता है स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी भाजपा सांसद है, ना बहू मान नहीं ना बेटी मान नहीं है, यानी घर में कोई उसको नहीं मान रहा है।
दुख की बात यह है कि मिनिस्टर सुधांशु जी को नहीं बनाया, स्वामी प्रसाद मौर्य को बना दिया।
और उसके बाद सुनिए, मगर इनकी दुविधा मैं समझ सकता हूं। एक वो पंक्ति है ना कि राम नाम कड़वा लगे और मीठा लागे दाम, और दुविधा में दोनों गए, न माया मिली न राम।
चलिए बिल्कुल आखिरी दौर है, बिल्कुल बिल्कुल आखिरी दौर है चर्चा का।
और एक लाइन इसलिए इसलिए अंत में मैं कहूंगा
मैं आप सबसे और लाइटर नोट एक एक सवाल पूछ रहा हूं और एक एक सवाल पूछूंगा, इसका मैं जवाब आप लोग जवाब दीजिएगा।
भाई मेरे को
शादाब चौहान, विपक्ष के जो हालात चल रहे हैं, आप थोड़े विटी भी हो सकते हैं, अपने तरीके से जवाब दे सकते हैं। विपक्ष के जो हालात चल रहे हैं उसको देखकर आपको क्या बात याद आती है?
2024 की सबको शुभकामनाएं, और यही कहूंगा कि न इधर हो न उधर हो, न जाने तुम किधर हो, तुम्हारी डगर न जाने किधर हो। और दूसरी चीज, मैं इस बात का दुख है कि स्वामी प्रसाद मौर्य आए, उनको मंत्री बना दिया, और हमारे भाई इतने काबिल हैं सुधांशु जी, इनको मिनिस्टर नहीं बनाया।
ठीक, चलिए 2024 में शुभकामनाएं दीजिए। अच्छा राजकुमार भाटी, राजकुमार भाटी, आपका भाटी जी, आपको कभी कभार शक होता है या मौर्य जी आए हैं या भेजे गए हैं? On a lighter note.
Maurya Maurya ji उस दलित समाज की आवाज़ उठाते हैं, उस महिला समाज की आवाज़ उठाते हैं जो दुर्भाग्य से हमारे hindu dharma में उपेक्षा का शिकार रहे हैं।
अच्छा, भेजे गए हैं,
शूद्रों की और महिलाओं के बारे में हमारे सारे धर्म ग्रंथों में, एक में नहीं, सारे धर्म ग्रंथों में खराब बातें लिखी हुई हैं।
ठीक है, ठीक है,
मौर्य जी अगर उनके प्रतिनिधि हैं, वो उनकी आवाज़ उठा रहे हैं तो कोई गुनाह नहीं कर रहे हैं।
उन्हें सारी खामियां hindu dharma में ही दिखाई दे रही हैं।
नहीं, सारी खामियां नहीं है, एक ही और महिलाओं को बराबरी का अधिकार नहीं है।
सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी, क्या ये सनातन का स्वर्णिम साल तो है, क्या ये भारत का भी उदय है?
देखिए
क्या ये सनातन का भी नया सूर्योदय है?
वाला मौर्य कितना बड़ा धोखा है कि भारत की डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री में अगर पहला एम्पायर किसी का है तो चंद्रगुप्त मौर्य का।
मेरे सवाल का जवाब।
जिस तरह अफगानिस्तान से लेकर बर्मा तक एम्पायर था, उस मौर्य के वंशज में रहने वाले कहें कि न मुझे पढ़ने का मौका मिला और न मुझे आगे बढ़ने का मौका मिला, यह है धोखा। अब मैं एक लाइन कहूंगा, बाकी सब छोड़िए।
मेरे सवाल, मेरा सवाल, क्या ये देश का भी सूर्योदय है?
क्या
आ, देश सनातन का सूर्योदय तो है, क्या देश की अर्थव्यवस्था का भी सूर्योदय है?
देखिए, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं, अरुण गगन पर महाप्रगति का अब ये मंगल गान उठा, करवट बदला अंगड़ाई ली, सोया हिंदुस्तान उठा।
जी चलिए, आपसे तो यही सवाल है, लेफ्ट लेफ्ट जी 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 जी। देखिए, आप देश के इमोशन को समझ रहे हैं या फिर आपको लगता है कि आप एक राज्य में हैं वही बेहतर है? आप अपने विकास के लिए, आप देश के विकास के लिए तो काफी कुछ कर रहे हैं, लेकिन अपनी पार्टी के विकास के लिए क्या योजना बना रहे हैं?
देखिए, जो सच्चा व्यक्ति होता है, सच्चा संगठन होता है, वो अपनी आइडियोलॉजी पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, सब्र के साथ मेहनत करता है, काम करता है, उसको स्टिक अराउंड करना पड़ता है, संघर्ष चलता रहता है, अप्स एंड डाउन्स होते हैं, हम भी वेट करेंगे, हम बिकेंगे नहीं। ये तो शुरू हुए थे साहब स्वदेशी से, लेकिन पहुंच गए हंड्रेड परसेंट एफ डी आई पे।
ठीक है, लेफ्ट ऐसा नहीं करेगी, लेकिन ये कहते हैं धर्म एक अफीम है, लेकिन फुरफुरा शरीफ, फुरफुरा शरीफ जो कि गद्दी नशीन है, उसके साथ समझौता कर लेते हैं बंगाल में, अब सत्ता के लिए करते हैं, किसी और के लिए करते हैं, क्या अलग बात है।
लेफ्ट ऐसा नहीं करेगी।
मैं आपके पास आता हूं, आपके पास, आपके लिए तो एक ही सवाल है,
दस सेकंड।
आपका स्वागत है, आपको स्वागत, आपको
काशी मथुरा, काशी मथुरा में, काशी मथुरा में
Ayodhya,
आप
आने वाले साल में क्या होगा?
Ayodhya तो झांकी है, काशी मथुरा आ रही है।
आ रही है,
22 जनवरी को सर्वार्थ सिद्ध योग है, अमृत योग है और द्विपुष्कर योग में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। द्विपुष्कर योग में डबल लाभ मिलता है, तो Ram Mandir तो मिल ही रहा है,
तो क्या
बस यही सब करो।
आगे क्या होगा ये राम के ऊपर रखिए हुई है वही जो राम रचि राखा को करी तड़क बढ़ावे साकार।
श्री रा, श्री राम नहीं, श्री राम।
राजा राम आ रहे हैं। मैं फिर कह रहा हूं एक बात को, एक दिवाली तो हर साल आती है, लेकिन ये वाली दिवाली 22 जनवरी वाली दिवाली तो 500 साल बाद आ रही है। सोचिए, ये राजा राम, ये जो सिंहासन है, ये प्रभु राम का हक है जो उन्हें मिल रहा है, और ये 22 जनवरी वाली दिवाली जो है वो 500 साल बाद वाली दिवाली है, इसलिए महत्वपूर्ण है। इसीलिए मैं फिर कह रहा हूं, ये वर्ष सनातन का गोल्डन ईयर है, यानी स्वर्णिम साल है। फिलहाल आज की चर्चा में इतना ही। आप सबको नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं, आपको भी शुभकामनाएं, आपको भी शुभकामनाएं। फिलहाल इतना ही, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।